अपना उत्तराखंड डिस्ट्रिक्ट हरिद्वार कल्याण शरीफ से बिलोंग करता हूँ और वहाँ से हम सैकड़ों साथियों के साथ दिल्ली में जंतर मंतर पर हम लोग आए हैं। जिस चीज़ को लेकर आज यहाँ पर अपना व्यवस्था हो रही है, हम लोग यहाँ पर पहुँचे हैं और जो भी निर्णय होगा वो सबके साथ है।
आप कह रहे थे आपके जो साथी हैं वो बहुत समर्थन देते हैं भाजपा को, और मतलब अपने इलाके के बारे में थोड़ा बताइए और जो सपोर्ट भाजपा को आपको मिल रहा है वहाँ से।
क्या कि भारतीय जनता पार्टी भाजपा का क्या करे इसमें? चलिए, भाजपा का तो ये कि जो अपनी पार्टी है भारतीय जनता पार्टी, वो एक राष्ट्रवादी विचारधारा की पार्टी है और हिंदुस्तान गंगा जमुना तहजीब का एक प्रतीक है हमारा देश। और भारतीय जनता पार्टी सबसे सर्वस्वरी मानती है, अपना देश को सर्वस्वरी मानती है। अपना देश सशक्त होना चाहिए और जब देश मजबूत होगा तो आवाम भी मजबूत होगी। तो यही भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा है कि हमारा देश मजबूत और सख्त होना चाहिए ताकि हमारे देश की जनता भी मजबूत होगी। तो ये भारतीय जनता पार्टी की एक विचारधारा है। अन्य पार्टियों की अपेक्षा हमारी पार्टी की विचारधारा, और विचारधारा का ही सबसे बड़ा खेल है। आदमी जब किसी से मिलता है विचारधारा के आधार पर मिलता है। जब उसके विचार मिल जाते हैं तो विकास तो अपना आप बन जाता है, और अगर विचारधारा नहीं मिलेगी तो विकास कहाँ से हो जाएगा।
यहाँ का जो आम मुसलमान है, आपके मन में वो ये ram mandir के मुद्दे पर आपको सपोर्ट देगा?
क्या कि इस वक्त इस देश के अंदर अपना मुस्लिम समाज लगभग सन 82 में इसका ताला खुला, उसके बाद में लोगों में एक जागरूकता आई और एक ये एक नासूर बन गया बहुत बड़ा। हम चाहते कि उस नासूर को ख़त्म किया जाए, आगे ऐसा व्यवस्था खराब ना हो कि देश को टूटने की कगार पर लिया जाए। एक छोटा सा नासूर बड़ा नासूर बन गया है। तो वो जनता के सहयोग से जो भी सलाह मशवरे के आधार पर जो भी आज निर्णय होगा, आप मुस्लिम समाज भी चाहता है कि मंदिर बन जाए, उससे आपत्ति नहीं है, लेकिन व्यवस्था खराब ना हो।
जो कोर्ट का निर्णय आएगा, बाकी तो जो हमारा देश है वो न्यायपालिका के ऊपर निर्भर करता है। जो भी न्यायपालिका का आदेश आएगा हमारे लिए सर्वसर्वी है। पर जो अब supreme court ने कहा कि देश के अंदर जो जिम्मेदार लोग हैं, जो समाज के जिम्मेदार सामाजिक भी लोग भी हैं, वो लोग बैठ करके सुलहनामा करें तो ये ज़्यादा बेटर रहेगा। कोर्ट क्योंकि निर्णय पहले भी आया है, लेकिन कहीं ना कहीं टीस रहती है आदमी की, लेकिन अगर आपसी सहमति से हम लोग इसका निस्तारण कर लेंगे तो वो टीस हमारी ख़त्म हो जाएगी। ऐसा मुझे उम्मीद है कि इसका निस्तारण हो भी जाएगा। तो मुझे पूरी आशा और उम्मीद है कि हमारे देश का मुसलमान वो सौहार्द वाला है, यानी अमन अमान चाहता है और हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक है। गंगा जमुनी तहजीब है इस हिंदुस्तान की, यही इसकी एक खूबसूरती है। अनेकों धर्म के लोग यहाँ पर निवास करते हैं, लेकिन धर्म एक और भारत एक, हिंदुस्तान जिंदाबाद का कहते हैं। यही मेरे हिंदुस्तान की खूबियाँ हैं।
लास्ट क्वेश्चन, आपने बहुत अच्छा बताया, बस आप अपना नाम बता दीजिए और जो आपकी पदवी है, जो आपका पोजीशन है, जो आप बता रहे थे, कहाँ से आए हैं और आप क्या काम करते हैं मंच के लिए।
मुस्लिम राष्ट्रीय मंच जब इसकी स्थापना हुई तो अपने भाई साहब माननीय इंद्रेश कुमार जी, जो इस मुस्लिम राष्ट्रीय मंच के संरक्षक हैं, इसका नारा था आधी रोटी खाएंगे बच्चों को पढ़ाएंगे, तालीम जिंदगी के लिए और जिंदगी वतन के लिए, ऐसा हमने एक नारा दिया था और उसी नारे पे हम लोग काम कर रहे हैं, क्योंकि तालीम जिंदगी के लिए और जिंदगी वतन के लिए, यही मुस्लिम राष्ट्रीय मंच का नारा है और उसी चीज़ को लेकर के हम लोग काम कर रहे हैं।
बढ़िया, मैंने आपको आप अपना नाम हमें बताइए और आपकी जो पोजीशन है
अच्छा, मेरा नाम मासूम अली और मुस्लिम राष्ट्रीय मंच से प्रदेश सह संयोजक हूँ और उत्तराखंड डिस्ट्रिक्ट हरिद्वार एट सुल्तानपुर से बिलोंग करता हूँ, जो अपना तीर्थ स्थान है कल्याण शरीफ से भी अटैच है।
और आप कितने साथी के साथ यहाँ आए हैं?
हम लोग सैकड़ों लोगों के साथ हम यहाँ पर आए हैं।